भाई दूज का तियोहार प्रदेश भर में हर्शुलास्वा धार्मिक भावना के साथ मनाया गया बहनों ने अपने भाई की कुमकुम दीपक फूल इत्यादी से विधी पूर्वक भूजा कर उनकी दिरकाई वखुश हाली की कामना की वहीं अपने भाईयों को उपहार भी भेंट किये इस तियोहार पर घरों में पारंपरिक व्यंजन बनाएं गए और भाई बहनों ने एक साथ भूजन कर इस रिष्टे को यूहीं बनाये रखने की कामना की भाई दूज का तियोहार कार्थिक मास की द्वीतिया को मनाया जाता है भाईया दूज को भातरी द्वीतिया भी कहते हैं इस पर्व का मुख्य उद्देशे भाई बहन की पावन संबंथ वा प्रेमभाव को स्थापित करना है इस दिन बहने बेरी पूजन भी करती है सोलन जिला में इस दिन खूब रौनक दिखी इस दिन को हर्शुलास के साथ मनाया गया भाई दूज के महत्तों के बारे में जानकारी देते हुए पंडित विद्यतत शर्मा ने बताया कि भाई बेहन के अटूट प्यार का प्रतीक वर्ष में एक बार आता है और इस दिन को यम डीतिया के नाम से भी जाना जाता है उन्होंने बताया कि बेहने इस दिन अपने भाईयों को उपहार भेंट कर भाईयों की दिरगाईयों वाखुश हाली की कामना करती है पंडित ने बताया कि वरिंदावन में इस तेवहार की धूम देखने को मिलती है शास्त्रों के अनुसार इस दिन यमुना जी में भाई बहनों के स्नान का विशेश महत्व है उन्होंने कहा कि इस दिन भाईयों को अपनी बहन के घर जाना चाहिए भाईया दूज एक ऐसा तेवहार है जिसमें बहन अपने भाईय की दिरगायों की कामना करती है और भाईया अपने पहन को आश्री बात देता है जिस परकार यम्दुतिया यमुना जी में भगवान ने प्रिश्न भगवान ने ये सिखाया था कि भाईया दूज एक ऐसा तेवहार है कि अगर भाईय बहन के हाँ जाता है तो उस बहुत अच्छा पर्म मना जाता है और बहन जो है भाईय की पूजा करती है एक ही ये दिन साल में आता है इसको यम्दुतिया के नाम से भी कहा जाता है और भाई अदूज के नाम से भी कहा जाता है हमारे लोकाचार में, हमारे शास्त्रों में इसका बहुत बरा बरणन है बरंदावन में इसकी बड़ी धूम मचती है आज के दिन वहां भाई और बहन यमना में शनान करते हैं ऐसी धारणा है शास्त्रों में इस पावन मौके पर लोगों ने बताया कि भाई दूज की तिवहार का बेसबरी से इंतजार रहता है बहनों ने अपने भाईों को तिलक लगाया और उन्हें उपहार भेंट किये आज में को दिदी ने गिप दिदी पूजा की बहुती स्पेशल दिन है आज भाई दूज को तियोहार है आज मैंने अपने भाईों की पूजा की उनकी दीरगायों की कामना की और उन्हें उपहार दिया इस तरह से भाई दूज का तेवहार भाई बहनों के प्यार को बढ़ाता है इस साल हम इस तेवहार का इंज़ार करते हैं और इस तेवहार का बहुत ही उत्साहरत है लोगों में सिटी चैनल के लिए सोलन से दीपक शर्मा की रिपोर्ट